Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. So आज हम आपके लिए TSPSC का जो प्रीवियस ईयर का एई का एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन पेपर लेके आए हैं। यहाँ पर क्वेश्चन जो है बहुत ही डिफरेंट तरीके के पूछे गए हैं। एई लेवल आपको पता है कि कैसे क्वेश्चन होते हैं, तो एक क्वेश्चन हम, हमको मिला है कहीं से, सो हम इसको आज डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन है बहुत ही, मुझे बहुत ही अच्छे लगे, क्योंकि जो जेई लेवल के क्वेश्चन होते हैं वो थोड़े से अलग होते हैं और यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो भी एई लेवल के ही क्वेश्चन है। कहने का मीनिंग ये है कि भाई कई जेई के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं। तो हम चलो डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। ये सेकंड पेपर हुआ था, फर्स्ट आपको पता है कि जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन आते हैं, तो ये सिविल इंजीनियरिंग का ही क्वेश्चन है। यहाँ पर आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन रहेंगे इस क्वेश्चन में, सीरीज वन है ये। तो यहाँ पर हम इसको तीन पार्ट में कवर करेंगे क्योंकि क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा है, तो तीन पार्ट में हम इसको कवर करने की कोशिश करेंगे, पचास पचास पचास। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। यहाँ पर आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी देखने को मिलेगी। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, working principle of optical square is based on. तो देखिए हमारा जो जेई लेवल का क्वेश्चन होता है वहाँ पर हमने ये देखा कि वर्किंग प्रिंसिपल जो होता है प्लेन टेबल सर्वेइंग का वो क्या होता है। हमने जो क्वेश्चन देखा वो ये देखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे एई लेवल में देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा गया है। ऑप्टिकल स्क्वायर का जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो क्या होता है। प्लेन टेबल में तो आपको पता है होल टू पार्ट वो काम करता है, लेकिन ऑप्टिकल स्क्वायर जो होता है इसमें हमारा डबल रिफ्रैक्शन आंसर हो जाएगा। इनके वर्किंग प्रिंसिपल जो होता है ऑप्टिकल स्क्वायर का वो आपको पता है कि डबल रिफ्रैक्शन होता है। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। और ऑप्टिकल स्क्वायर आपको पता है कि क्या करता है, ये राइट एंगल जो होता है इसको सेटअप करने के लिए आप इसको यूज करते हैं ऑप्टिकल स्क्वायर को। तो ये ऑप्टिकल स्क्वायर जो होता है एक स्मॉल सर्कुलर मेटल बॉक्स होता है जिसका डायमीटर जो होता है वो पाँच सेंटीमीटर का होता है एंड उसकी जो गहराई होती है वो एक पॉइंट पच्चीस सेंटीमीटर की गहराई होती है, यानी कि डेप्थ होती है एंड पाँच सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है जो कि सर्कुलर मेटल बॉक्स जो होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी बहुत ही ज़रूरी है। अब यहाँ पे देखिए कि सर्वेइंग से न्यूमेरिकल पूछा गया है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मुझे अच्छा न्यूमेरिकल लगा। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इफ द मैग्नेटिक वेयरिंग हमारे पास कितनी दी गई है, एक लाइन की 48 डिग्री एंड 24 मिनट्स की दी गई है एंड मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन कितनी दी गई है, 55 दी गई, sorry 5 degree and 30 minutes each. The हमें क्या फाइंड आउट करने के लिए बोला है, ट्रू वेयरिंग फाइंड आउट करने को बोल रहा है। तो ट्रू वेयरिंग टीबी आप इसको लिख सकते हैं, true bearing is equal to magnetic bearing plus minus जो हमारे पास डिक्लाइनेशन दी गई है।
यानी कि प्लस माइनस, अब कहाँ पर प्लस लगेगा कहाँ पर माइनस लगेगा, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ कि कहाँ पर प्लस लगेगा कहाँ पर माइनस लगेगा। तो देखिए प्लस जो होता है वो ईस्ट साइड के लिए लगेगा, ईस्ट के लिए, एंड जो माइनस होगा वो वेस्ट साइड के लिए लगेगा, वेस्ट के लिए लगेगा। तो यहाँ पर देखिए east then the true bearing, east के लिए प्लस आपको लगेगा। तो यहाँ पर आपको इन दोनों वैल्यू को प्लस कर देना है। दोनों को प्लस करने के बाद forty eight fifty three, fifty three and thirty thirty four, ये कितना आ गया हमारे पास 54। तो ये हमारे पास कहाँ पर दिया गया है 53 54, ये वाला आंसर ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। तो मैग्नेटिक, इस तरह के क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछे जाए तो आपको ट्रू बेरिंग फाइंड आउट करने के लिए तो कहाँ पर प्लस लगेगा कहाँ पर माइनस, ये मैंने आपको बता दिया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, setting out a simple curve by two theodolite method does not required. Setting out a simple curve, simple curve आपको सेटअप करना है बाय टू थियोडोलाइट मेथड, तो आपको किस चीज़ की जरूरत नहीं पड़ती है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि भाई ये सेटिंग आउट कर्व जो होता है इसका क्या मीनिंग होता है, ये हमारे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। So setting out a simple curve, इसका मीनिंग ये होता है कि भाई locating various point, various point को जो आपकी लेंथ होती है कर्व की, वहाँ पर वेरियस पॉइंट जो होते हैं, चाहे वो इक्वल हो या फिर आपके सुविधा अनुसार जो भी आमने सामने हो, तो उसको फाइंड आउट करना यही होता है setting out a curve, simple curve. अब टू थियोडोलाइट मेथड की अगर आप बात करेंगे तो ये मेथड जो होता है मोस्ट यूजफुल होता है जहाँ पर आपका अंडुलेटिंग होती है, रफ होती है, लेकिन ये सूटेबल नहीं होता है लीनियर मेजरमेंट को। लीनियर मेजरमेंट्स को ये नहीं रिक्वायर्ड होती है इस केसेस में। अगले देखिए point of tendency is the, point of tendency जो होती है वो होता है end of the curve. Point of tendency जो होती है वो होता है एंड ऑफ द कर्व। ये क्वेश्चन तो हमने कई बार जेई में भी डिस्कस किया है। अब ये क्वेश्चन का आंसर एंड ऑफ कर्व कैसे आया आपको ये भी पता होना चाहिए। तो हमारा कोई भी कर्व है, मान के चलो कोई भी कर्व है, तो कर्व का जो स्टार्टिंग वाला पॉइंट होता है उसको आप पॉइंट ऑफ कर्व बोलते हैं, यानी कि पीसी बोलते हैं, पॉइंट ऑफ कर्व आप उसको बोलते हैं। एंड जो एंड ऑफ कर्व होता है उसको आप एंड ऑफ द कर्व, उसको आप पॉइंट ऑफ टेंडेंसी बोलते हैं। स्टार्टिंग वाला क्या होता है, पॉइंट ऑफ कर्व होता है, एंड जो लास्ट वाला होता है एंड वाला, उसको पॉइंट ऑफ टेंडेंसी बोलते हैं। तो इसलिए हमारा आंसर ये वाला होगा।
नेक्स्ट देखिए, in chain surveying field work is limited to. Chain surveying जो होती है उसमें सिर्फ आप लीनियर मेजरमेंट ही कर सकते हैं। लीनियर मेजरमेंट को करने के लिए आपको चेन सर्वेइंग करना पड़ेगा। थेडोलाइट जो होता है वो तो आप कॉमन है, सभी को पता है कि भाई वो एंगल को मेजर करता है और डिस्टेंस को मेजर करता है, चाहे वो एंगल हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हो, चाहे वो डिस्टेंस हॉरिजॉन्टल वर्टिकल हो। लेबलिंग जो होता है वो तो एलिवेशन जो होती है वेरियस पॉइंट की उसको फाइंड आउट करता है। लेबलिंग जो होती है वो एलिवेशन जो होती है वेरियस पॉइंट की उसको फाइंड आउट करता है। हाँ, एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कई बार कि भाई टेकोमीटर जो होता है वो क्या मेजर करता है। टेकोमीटर जो होता है वो डिस्टेंस को मेजर करता है, चाहे वो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस हो या फिर वर्टिकल डिस्टेंस हो, इन दोनों को ये मेजर करता है। नेक्स्ट में देखिए, तो correction to be applied for 30 metre chain length along slope. ये तो एस एस सी जे में हमने कई बार क्वेश्चन जो है डिस्कस किया है, तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर ये वाला हो जाएगा, third option is the correct answer हो जाएगा। अगला देखिए, करेक्शन फॉर सैग। अब ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको यहाँ पे एक ट्रिक बताता हूँ कि भाई जब भी आपसे किसी एरर के बारे में पूछा जाए, जैसे कि यहाँ पे सैग एरर पूछा है, करेक्शन के बारे में पूछा गया है, तो करेक्शन भी एक एरर होता है, एरर ड्यू टू सैग या फिर करेक्शन ड्यू टू सैग। इस तरह के जब भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाए, चाहे वो सैग से हो, चाहे वो पुल से हो, चाहे स्लोप से हो, चाहे टेम्परेचर से हो, या फिर रॉन्ग अलाइनमेंट से हो, तो आपको क्या करना है कि भाई जो एरर होता है, एरर हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ऑलवेज पॉजिटिव होता है, ऑलवेज पॉजिटिव होता है। यानी कि कई जगह होता है कि भाई वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, एरर जो होता है। तो स्टार्टिंग में वो पॉजिटिव होगा, बाद में वो नेगेटिव हो सकता है। तो ये एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप करेक्शन की बात करेंगे, जैसे कि correction for sag is always minus, subtractive, negative value, तो ये आपको पता होनी चाहिए कि भाई करेक्शन जो होती है वो नेगेटिव से शुरू होती है, नेगेटिव होती है, यानी कि सबट्रैक्टिव होती है। तो ये दोनों मैंने आपको ट्रिक बताई है कि एरर जो होता है वो प्लस से स्टार्ट होता है, जो करेक्शन होती है वो माइनस से स्टार्ट होती है। तो ये चीज़ आप याद रखिए, आप कभी भी इस क्वेश्चन को, जब भी ये वाले क्वेश्चन आएंगे आप उनको कभी भी गलत नहीं करेंगे एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, which of the following error is not eliminate by the method of repetition for horizontal angle measurement.
तो वो जो एरर होता है एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, वो error due to displacement of the station signal. Option second हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। ये एलिमिनेट नहीं किया जा, जा सकता, बाकी सारे किए जा सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, triangle is said to be well conditional when its angle lies between. Ill conditional जो, अ, ट्रायंगल होता है उसका एंगल जो होता है वो 30 से 120 के बीच में होता है, यानी कि should not less than and should not exceed. 30 और 120 डिग्री के आसपास होता है, उसको वेल कंडीशनल हम ट्रायंगल बोलते हैं। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। एक होता है हमारा इल कंडीशनल ट्रायंगल, इल बीमार वाला भाई, इल कंडीशनल ट्रायंगल, तो इसका जो एंगल होता है वो 30 से कम होता है और 120 से ज़्यादा भी हो सकता है, इल कंडीशनल वो होता है। एक होता है idle, idle triangle, idle triangle भी होता है एक, ये भी आपको पता होना चाहिए। आइडल ट्रायंगल जो होता है उसके सारे एंगल जो होते हैं वो एक समान होते हैं, जैसे कि यहाँ पे 60 डिग्री का बना तो यहाँ पे भी 60 का होगा और यहाँ पर भी 60 का बनेगा, वो होती है आइडल ट्रायंगल। अगला देखिए, which of the following is not used in measure, measuring perpendicular offset. Perpendicular offset जो होता है वो कौन मेजर नहीं करता है, सो वो लाइन रेंजर होता है। लाइन रेंजर जो होता है एक रेंजिंग करने की प्रोसेस होती है, इससे आप locating a number of points, locating a number of points on a long survey line, survey line पर आपको नंबर जो होते हैं पॉइंट्स को उसको लोकेट करने की जो प्रोसेस होती है वो लाइन रेंजर के द्वारा की जा सकती है। सो इसलिए ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। बाकी टेप जो होती है आपको पता है कि ये सर्वेइंग में आप इसको यूज कर सकते हैं, ये सिर्फ, अ, डिस्टेंस को मेजर कर सकती है, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल डिस्टेंस जो होती है। कई बार ये स्लोप को भी मेजर कर सकती है, वैसे कई बार नहीं करती है, ये स्लोप को भी मेजर कर सकती है टेप जो होती है। ऑप्टिकल स्क्वायर तो आपको पता है कि राइट एंगल को सेटअप करने के लिए यूज होता है। क्रॉस स्लोप भी, क्रॉस स्टाफ जो होता है ये भी, अ, इसी के लिए यूज होता है, सेटिंग आउट, ऑफसेट। तो ये दोनों जो है ये तो सेम ही है भाई, राइट एंगल को सेटअप करने के लिए यूज होते हैं। अगला देखिए, Le Chatelier apparatus is used to determine which of the following property of cement. Le Chatelier जो होता है वो साउंडनेस को फाइंड आउट करता है, साउंडनेस को।
अब यहाँ पे और भी ऑप्शन है, उनकी भी बात कर लेते हैं, जैसे कि इनिशियल सेटिंग टाइम जो होता है या फिर फाइनल सेटिंग टाइम हो गया या फिर कंसिस्टेंसी हो गया। तो ये तीन जो होते हैं ये बिकार्ट्स ऑपरेटर्स के द्वारा आप फाइंड आउट कर सकते हैं। फाइनेंस जो होती है ये तो आपको पता है कि ब्लेन एयर परमिबिलिटी टेस्ट के द्वारा आप फाइनेंस को पता लगा सकते हैं या फिर सीब टेस्ट के द्वारा लगा सकते हैं। उसके बाद हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है। ये तो आपको पता है कि कंप्रेसिव टेस्टिंग मशीन से आप कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे ऑप्शन क्वेश्चन क्या बोल रहा था, carrier in case of distemper. Distemper के केस में आप कैरियर कौन सा यूज करते हैं। अब कई ऐसे हो गए तुक्केबाज जो फर्स्ट ऑप्शन पर आंसर लगा देंगे, क्योंकि है, है तो ये कैरियर, लेकिन ये डिस्टेम्पर का कैरियर नहीं है भाई, डिस्टेम्पर का कैरियर नहीं होता है। डिस्टेम्पर में आप पानी को कैरियर के रूप में यूज करते हैं। एंड चौक जो होती है डिस्टेम्पर में वो बेस मटेरियल की तरह आप डिस्टेम्पर में चौक को यूज कर सकते हैं। चौक, चौक हो गई, या फिर हमारे पास वाइटिंग होती है एक, वाइटिंग, वाइटिंग या फिर चौक जो होती है वो डिस्टेम्पर में आप बेस की तरह यूज कर सकते हैं। कैरियर तो हमारे पास वाटर हो गया। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन और भी दिए गए, इनको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये तो हमारे पास कैरियर हो गया पेंट में। वाइट लेड, वाइट लेड जो होता है ये पेंट में बेस होता है। एंड ये पॉपी जो ऑयल होता है, ऑयल के बारे में मैंने आपको बताया कि जितने भी ऑयल ऑयल वाले होते हैं वो पेंट में कैरियर के रूप में काम करते हैं। ऑयल, पॉपी ऑयल हो गया, नाइट ऑयल हो गया हमारे पास, poppy oil, nut oil, linseed oil, तो जितने भी ऑयल ऑयल हैं ये कैरियर ही होते हैं। अगला देखिए, एज पर हमारे एनबीसी 2005 institutional building comes under NBC के अकॉर्डिंग भाई रेजिडेंशियल बिल्डिंग भी होती है, एजुकेशनल बिल्डिंग भी होती है, इंस्टीट्यूशनल बिल्डिंग भी होती है। तो इंस्टीट्यूशनल जो होती है वो सी ग्रुप में आती है। डी में जो आती है वो असेंबली आती है, डी में असेंबली बिल्डिंग आती है। अगर बी की अगर आप बात करेंगे भाई एजुकेशन आप जो कर रहे हैं ना वो बी क्लास में आती है ग्रुप में। ए में जो होती है वो आपके घर आता है, यानी कि रेजिडेंशियल बिल्डिंग जो होती है वो ग्रुप ए में आती है। भाई जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए। इस वीडियो में आपको न्यूमेरिकल भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो हमारा पहले के 50 क्वेश्चन है उसमें बहुत ज़्यादा न्यूमेरिकल पूछे गए हैं, तो वो भी हम डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, queen post truss is suitable for the span up to. Queen post जो होती है वो 12 मीटर के स्पैन तक के लिए वो सूटेबल होती है, 8 से 12 मीटर के लिए। यहाँ पे तो 12 एक ही ऑप्शन दिया गया, लेकिन बेरी जो करती है वो 8 मीटर से 12 मीटर तक करती है।
नेक्स्ट में देखिए dressing of stone is done. Dressing जो होती है वो स्टोन की आपको आफ्टर क्वेरिंग ही करनी पड़ती है, इमीडिएटली आफ्टर क्वेरिंग। ड्रेसिंग जो होती है स्टोन की, तो जब भी आप क्वेरिंग से स्टोन को पैदा करते हैं तो हमारा जो स्टोन होता है उसकी कोई भी शेप साइज कुछ नहीं होता है, वो रफ होता है। तो उसको जो शेप साइज वगैरह हम अच्छी फिनिशिंग प्रोवाइड करते हैं उसको ड्रेसिंग बोलते हैं। अच्छी तरह से वह उसको तैयार करना, तो वो ड्रेसिंग होती है। अगला देखिए, low heat cement consist of a lower percentage of which of the following. Low heat cement जो होता है उसमें किसका सबसे कम परसेंटेज होता है? भाई लो हीट सीमेंट, आपको पता है कि हीट ऑफ हाइड्रेशन जिसका सबसे ज़्यादा होगा आपको वो कम करना पड़ेगा, आप लो हीट सीमेंट को बना सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है, एक तो हमारे पास ट्री कैल्शियम एल्यूमिनेट का होता है, एक ट्री कैल्शियम सिलिकेट का होता है। इसका 865 होता है एल्यूमिनेट का, सिलिकेट जो होता है इसका 500 होता है। तो इन दोनों को आपको कम करना पड़ेगा। आप वैसे यहाँ पर तो एक ही ऑप्शन हमने चूज करना है, तो हमारे पास ये होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो हमारे पास इसी का ही है। अगर ये दो ऑप्शन यहाँ पर ट्री कैल्शियम सिलिकेट होता है, जैसे कि यहाँ पर एल्यूमिनेट होता है, कुछ दो दो ऑप्शन दिए होते तब तो हम दोनों को चूज कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर सिंगल सिंगल दिया तो हम इसको ही सबसे पहले चूज करेंगे क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन होता है। जो लो हीट सीमेंट होता है इसको आप मास कंक्रीटिंग के लिए यूज कर सकते हैं, जैसे कि हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर हो गया, वहाँ पर आप इसको यूज कर सकते हैं। अगला देखिए, which of the following paint recommended for use on stucco plaster brick and masonry surface के लिए कौन किस तरह का पेंट जो होता है आप यूज कर सकते हैं स्कूटो प्लास्टर के लिए, ब्रिक मैसनरी सरफेस के लिए। सो वो होता है इमल्जन पेंट। इमल्जन पेंट जो होता है इसको आप अंदर बाहर कर सकते हैं, प्लास्टर हो, ब्रिक वर्क हो, मैसनरी वगैरह कोई भी हो, तो ये स्कूटो प्लास्टर में ही किया जाता है। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला देखिए, gypsum is added to Portland cement during its manufacturing so that it may retard the setting time. भाई जिप्सम आपको पता है कि जो सेटिंग टाइम होता है उसको एडजस्ट करने के लिए आप यूज कर सकते हैं सीमेंट में, तो इसका जो परसेंटेज रहता है वो तीन से पाँच परसेंट आप सीमेंट में जिप्सम को ऐड कर सकते हैं। तो जैसे कि जिप्सम क्या है, एक रिटार्डर है। तो रिटार्डर और भी हो सकते हैं, जैसे कि स्टार्च हो गया, स्टार्च हो गया, शुगर जो है ये भी एडमिक्सचर ही, सॉरी एडमिक्सचर नहीं, रिटार्डर है। एंड जिसकी कैल्शियम भी होता है, एक कैल्शियम सल्फेट भी होता है, सल्फेट, एक टर्टरिक एसिड भी होता है, टर्टरिक एसिड। तो ये हमारे पास रिटार्डर होते हैं। रिटार्डर भी एक तरह का एडमिक्सचर ही होता है जो क्या करता है, slow down the chemical reaction of hydration, slow down कर देता है केमिकल की रिएक्शन जो होती है हाइड्रेशन की उसको। नेक्स्ट देखिए, Smith test is conducted on a sample of stone to find out which of the following parameter. Smith test जो होता है भाई क्या करता है वो, स्मिथ टेस्ट जो होता है परफॉर्म किया जाता है ताकि आप फाइंड आउट कर सके सोलुबल मैटर जो होता है उसकी प्रेजेंस को। सोलुबल मैटर जो होता है उसकी प्रेजेंस को फाइंड आउट करने के लिए स्मिथ टेस्ट किया जाता है। जो सोलुबल मैटर होते हैं जैसे कि वो मड होता है, वो सोलुबल मैटर होता है, यानी कि प्रेजेंस ऑफ सोलुबल मैटर, इसका पता लगाने के लिए स्मिथ टेस्ट जो होता है वो किया जाता है in a sample of stone, stone के सैंपल पर ही किया जाता है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, तो presence of which of the following is responsible for improving yellow tint to brick. भाई ऐसा कौन सा है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है जो जिससे आपको येलो टिंट कलर जो होता है वो ब्रिक में मिलता है। भाई ये भी हमने अपने चैनल पर बहुत बार डिस्कस किया है कि भाई येलो टिंट कलर जो होता है वो किसकी प्रेजेंस से मिलता है। सो वो मिलता है मैग्नीशिया की वजह से। आयरन ऑक्साइड तो आपको पता है कि रेड कलर देता है, रेड कलर के लिए आयरन ऑक्साइड ही रिस्पॉन्सिबल होता है, लेकिन येलो टिंट के लिए हमारा मैग्नीशिया जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। तो स्मॉल क्वांटिटी होगी अगर मैग्नीशिया की तो वो श्रिंकेज जो होता है उसको भी कम कर देता है हमारी ब्रिक में, श्रिंकेज कम भी कर सकता है ये। सिलिका तो आपको पता है कि क्या करता है, एल्यूमिना भी, लाइम के बारे में भी पता है कि ये क्या-क्या कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, for a given system of coplanar concurrent forces हमारे पास ये दिया गया है, देन क्या होगा।
तो इस इस क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड आउट करना है, आर को फाइंड आउट करना है, सभी में आर कॉमन है। सो, अ, ये क्वेश्चन जो है दो, अ, फॉर्मूले से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। एक आपको आर फाइंड आउट करना है सबसे पहले, तो आर जो होता है जैसे कि equilibrium F X and equilibrium F Y हमारे पास दिया हुआ है, माइनस ट्वेंटी एन हमारे पास दिया गया है, तो आर हमें फाइंड आउट करना है। तो अंडर रूट आर एक्स का स्क्वायर प्लस आर वाई का स्क्वायर। एक्स हमारे पास कितना है, माइनस ट्वेंटी एन है एंड वाई कितना है, माइनस ट्वेंटी वन। इसको फाइंड आउट करने के बाद हमारे पास जो आर आएगा वो आर आ जाएगा is equal to twenty under root two N, twenty under root two N. इसको फाइंड आउट, इससे सारी वैल्यू पुटअप करेंगे, जैसे कि ट्वेंटी माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस माइनस ट्वेंटी का स्क्वायर, यहाँ पर पुटअप करने के बाद हमारे पास ये वाला आ जाएगा। आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो माइनस वाली वैल्यू तो ऑटोमेटिकली कट हो जाएगी, जैसे कि ये माइनस है, ये आंसर होगा नहीं, ये होगा नहीं। अब तीन और दो में हमें ढूंढना है कि भाई कौन सा आंसर होगा। अब इसके बाद हमें जो ये, अ, एंगल दिया गया है ये फाइंड आउट करना है। तो इसके लिए हमें जो है थीटा फाइंड आउट करना पड़ेगा। थीटा जो होता है वो होगा ten minus one into R Y over R X. इसमें वैल्यू पुटअप करेंगे आप तो हमारा जो क्वाड्रेंटल बनेगा वो थर्ड क्वाड्रेंट में आएगा एंड फोर्टी डिग्री बनेगा। तो वन एटी माइनस फोर्टी फाइव करेंगे आप तो वन थर्टी फाइव ईस्ट में हमारा आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, which of the following case gives the least moment of inertia in case of square. Least moment of inertia जो देता है इन केस ऑफ स्क्वायर में वो हमें देता है M I about the diagonal, least moment यही देता है। सो, अ, जो हमारे पास आई एक्स एस जो होता है ये मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। सो, ये जो होता है सबसे पहले वो होता है बी एच क्यूब ओवर बारह। मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है वो ये होता है। सो बोल रहा है कि बी जो है इसको आपको क्या कर देना है, हाफ कर देना है, यानी कि डिवाइड बाय टू हम कर देंगे एंड हाइट जो है उसको डबल कर देना है, यानी कि टू इंटू एच। तो ये आप कर देंगे तो इसको फाइंड आउट करने के बाद हमारा चार गुना मोमेंट ऑफ इनर्शिया बढ़ जाएगा। आप इसको घर पर बैठकर कर सकते हैं, जैसे कि बी बटे two, two H cube over twelve, इसको फाइंड आउट आप कीजिए तो हमारे पास आंसर ये वाला आ जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। A structural member is generally designed so that the material is stressed to working stress. Working stress is the correct answer हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए, an RCC column if A S is एक हज़ार एंड ए सी कितना है दस हज़ार एंड सिग्मा सी जो है पाँच न्यूटन है एंड एम जो है twenty, then load on the column is, load कितना होगा कॉलम पर। So load on the column ये हमें फाइंड आउट करना है। तो load P is equal to sigma S into A S. ये सिग्मा एस जो होता है ये स्ट्रेस होता है, stress in steel, and A S क्या होता है, एरिया ऑफ एस है, हाँ एरिया ऑफ स्टील, एस से steel into sigma C and ये कंक्रीट होगा इंटू ए सी। ये हमारे पास फॉर्मूला है स्ट्रेस को फाइंड आउट करने का स्टील के ऊपर जो आ रहा है। सो, हमारे पास कौन कौन सी वैल्यू दी गई है, ए एस पी हमारे पास गिवन है, ये देखिए, एंड और क्या गिवन है, ए सी, ए सी कितना है ये दिया गया है, एंड उसके बाद सिग्मा सी, सिग्मा सी कहाँ पर है, ये वाला दिया गया है, और हमारे पास ए सी भी दिया गया है, ये तो हमने आपको बता दिया, सिग्मा सी भी दिया गया है, ए एस भी दिया गया है, एंड हमारे पास ये नहीं है सिग्मा एस, ये हमारे पास गिवन नहीं है स्ट्रेस इन स्टील। तो सिग्मा एस जो होता है वो होता है M into sigma C. M हमारे पास गिवन है ट्वेंटी है एंड सिग्मा सी पाँच दिया गया है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, हमारे पास क्या आंसर आएगा, तो वो हंड्रेड आएगा हमारे पास, हंड्रेड न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो ये भी हमारे पास आ चुका है, सारी वैल्यू आ चुकी है, सभी को मल्टीप्लाई आप कर सकते हैं, वैल्यू पुटअप कीजिए सारी वैल्यू की जितनी भी हमारे पास वैल्यू है। तो हमारे पास जो वैल्यू, जितनी भी वैल्यू आई है वो सारी हम पुटअप कर देते हैं, तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो इतना आ जाएगा, ये वाला आंसर आ जाएगा। तो फॉर्मूला आप याद रखिए, sigma S into A S plus sigma C into A C, ये फॉर्मूला है। फॉर्मूला आप पुट, वैल्यू सारी पुटअप कीजिए, हमारे पास ये ऑटोमेटिकली आंसर आ जाएगा। ये लास्ट बीच में प्लस होगा भाई, तो ये आप देख लीजिएगा। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, if simply supported beam of span पाँच metre carries a point load कितना है hundred kilo newton at two metre from left hand side, the maximum bending moment on it is कितना होगा। जैसे कि ये मान के चलो कि हमारा एक बीम है, ये पॉइंट ए है, ये बी है, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड है। तो लेफ्ट हैंड साइड से दो मीटर पर हंड्रेड किलो न्यूटन का लोड लग रहा है, ये सी पॉइंट पर आप मान सकते हैं। तो हंड्रेड न्यूटन का लग रहा है, तो ए एंड बी पे जीरो होगा एंड यहाँ पर जो होगा वो हंड्रेड इंटू टू एक सौ साठ हमारे पास आंसर यहाँ पर, सॉरी साठ इंटू टू होगा, तो 120 यहाँ पर जो है वो लोड होगा। ऑप्शन सेकंड हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, for a solid circular beam of 40 M M diameter the section modulus जो होगा वो कितना होगा। सेक्शन मॉडुलस जो होगा उसका फॉर्मूला होता है pi D four over thirty two, ये फॉर्मूला होता है। डी हमारे पास 40 दिया गया, यहाँ पे डी आपको लगा देना है, बाकी आप इसको फाइंड आउट करने के बाद हमारे पास जो आंसर आएगा वो ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा, ये वाला आना चाहिए, ऑप्शन सेकंड इस क्वेश्चन के लिए हमारा आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if maximum slope of a simply supported beam of span L with mid point load is 1 degree then maximum deflection is, maximum deflection जो होगी वो ये होती है एक्स एल ओवर 540 होती है। नेक्स्ट देखिए, moment area method can be easily adopted for the following cases. Moment moment area method जो होता है वो सिंपली सपोर्टेड बीम जिसके ऊपर इसेंट्रिक पॉइंट लोड होता है उसके लिए एप्लीकेबल होती है। सो वन इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, resultant of two collinear force P and Q which are acting in opposite direction is, तो वो होती है P minus Q. Option second इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, force system that is applied to open a bottle cap is called. The force system that is applied to open bottle cap के लिए उसको आप कपल बोलते हैं, कपल। ऑप्शन 4 हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, in a circular section of diameter D if D is double then its polar M I will be increase by. So भाई हम यहाँ पर पूछ रहा है कि पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होगा वो कितना इंक्रीज होगा, कितना गुना इंक्रीज होगा। सबसे पहले पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है तो डायमीटर आप दो गुना डबल कर रहे हैं तो वो क्या होता है, पाई डी फोर ओवर बत्तीस, ये होता है diameter of moment of inertia solid circular section के लिए। तो अगर आप डी को डबल कर रहे हैं तो टू, यहाँ पर टू आएगा, जैसे कि पाई टू इंटू डी का फोर ओवर बत्तीस, तो ऐसे करेंगे, यानी कि डी को डबल कर रहे हैं आप तो सोलह दूने बत्तीस, सोलह गुना बढ़ जाएगा। तो इट मीन्स कि हमारा जो लास्ट में आंसर, अगर यहाँ पे आंसर पूछा होता तो क्या आना था, तो वहाँ पर आना था हमारा सोलह गुना पाई डी फोर ओवर कुछ नहीं होना था, तो यही हमारे पास बच रहा था, सोलह गुना ही बढ़ेगा। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगले देखिए, in case of stepped bar of material subjected to axial load the total elongation is proportional to, total elongation जो होती है वो इसके प्रोपोर्शनल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, unit of modulus of residual resilience is, unit for modulus of resilience के लिए कितना होता है, सो वो होता है जूल पर एम एम क्यूब होता है, स्क्वायर नहीं होता है, क्यूब होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, variation of bending moment under a UDL in a beam is. Variation जो होती है बेंडिंग मोमेंट की, उस क्या लग रहा है हमारे पास, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड लग रहा है। तो इस क्वेश्चन को मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन भी हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, क्वेश्चन क्या बोल रहा है next, in case of I beam major percentage of shear force at section is resist by. ये भी हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि भाई आ, कौन किसको डिस्कस करता है, इनके रजिस्ट करता है। वेब के द्वारा शियर फोर्स जो होती है रजिस्ट की जाती है 85% फ्लेंज के द्वारा। कमेंट कीजिए कि कौन सी फ्लेंज के द्वारा रजिस्ट होती है, बेंडिंग मोमेंट डिफ्लेक्शन कौन सी होती है। नेक्स्ट देखिए, maximum deflection is simply supported beam subjected to pure bending is given by. कितनी होती है मैक्सिमम डिफ्लेक्शन? तो डिफ्लेक्शन जो होती है वो M L square over eight E I ये होती है डिफ्लेक्शन जो होती है सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए। अगले देखिए, other parameter being unchanged if span of the cantilever carrying end point load is double the maximum slope is increase by. Maximum slope कितना इंक्रीज होगा? सो भाई हमें जो है कैंटिलीवर बीम के लिए सिर्फ जो स्पैन है, इनके लेंथ है, उसको डबल करना है, तो मैक्सिमम स्लोप जो होगा वो कितना इंक्रीज होगा, कितना इंक्रीज होगा स्लोप जो है कितना होगा? स्लोप जो होगा वो P L square over two E I होता है। सो यहाँ पर हमें ये लेंथ जो है इसको डबल कर देना है, इनके बीच में टू लगा देना है इंटू एल। लेंथ इनके स्पैन को हम डबल करेंगे तो दो दूने चार, चार गुना जो है हमारी बढ़ जाएगा स्लोप जो है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, condition for stability of dam against overturning is. Overturning के लिए uh, क्या स्टेबिलिटी की कंडीशन होती है? सो ऑप्शन ये हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। सो अगला क्वेश्चन देखिए, from the force system shown below the tension T one in the rope is. T one क्या होगा?
ये हमारे पास जो फोर्स लग रही है हज़ार न्यूटन की, एंड यहाँ पे एंगल बन रहा है 120 का, यहाँ पर भी 120 का, तो टी वन हमें जो है वो पता करना है कि कितना होगा। तो जो टी टू होगा वही टी वन होगा एक हज़ार न्यूटन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the horizontal component of force P acting toward north is. Horizontal component of a force P acting toward north is O one, इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the moment of inertia of a semi circle of diameter D about its base diameter is. Moment of inertia जो होता है वो होता है पाई डी फोर ओवर एक सौ अट्ठाईस। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, the number of unknown reaction to be found at a fix support of a beam during analysis is are. कितनी होती है नंबर ऑफ अननोन रिएक्शन जो आप फाउंड करते हैं fix support for a beam during analysis में। सो जो फिक्स सपोर्ट होती है उसमें आपको तीन रिएक्शन देखने को मिलती है, दो फोर्सेस देखने को मिलती है एंड एक मोमेंट देखने को मिलता है। तीन रिएक्शन, दो forces and a moment. So ये ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। ये फिक्स सपोर्ट के लिए था। हमारे पास रोलर सपोर्ट भी होती है। हाँ, रोलर सपोर्ट के लिए भी हम डिस्कस कर लेते हैं कि भाई रोलर सपोर्ट के लिए क्या होगा। तो रोलर सपोर्ट के लिए तो वन रिएक्शन होती है, ये भी आपको पता होना जरूरी है। एंड एक पिन या फिर हिंज भी होती है, पिन या फिर हिंज के लिए भी, हिंज के लिए या फिर पिन के लिए दो रिएक्शन होती है एंड टू फोर्सेस के कंपोनेंट होते हैं, इनके टू फोर्सेस होती है। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए, effective length of column of length L with one end fix and other end hinged is given by, कितना होगा? One end fix and other end is hinged. So उसके लिए एल इफेक्टिव जो होगा L under root two, L बटे अंडर रूट टू होता है, यानी कि थर्ड इस क्वेश्चन के लिए आंसर हमारा हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, if cohesive is greater than adhesion then क्या होगा? कोहेजन जो है वो ग्रेटर देन है एडेशन से, तब क्या होगा? आपको डिफ्रेक्शन जो है वो दिखाई देगा ऑकर। अगला क्वेश्चन देखिए, फॉर ए वैक्यूम प्रेशर कितना है? 4.5 metre of water, equivalent absolute pressure जो होगा वो कितना होगा? Equivalent absolute pressure, absolute pressure जो होता है वो होता है gauge pressure plus local atmospheric pressure, gauge pressure plus local atmospheric pressure.
गेज प्रेशर जो होता है या फिर वैक्यूम प्रेशर जो होता है वो 4.5 हमारे पास गिवन है एंड जो लोकल एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है पानी का वो 10.3 होता है। तो 4.5 जमा दस पॉइंट तीन हमारे पास कितना आंसर आएगा? वैसे ये चार पॉइंट माइनस में होगा तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो पाँच पॉइंट आठ तीन metre of water, option one इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा, ये होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, vertical triangular area with vortex downward and altitude h has its base on the free surface of the liquid. The center of pressure below the free surface will be at depth of, कितनी डेप्थ पर होगा? तो वो h बटे टू, हाफ डेप्थ पे होगा हाइट के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the velocity at the Reynold number equal to 2000 is called. Reynold number की मैंने आपको ट्रिक बताया कि कितने डिमेंशनलेस है, उसकी ट्रिक क्या होती है। तो रेनॉल्ड नंबर जो होता है inertia force to viscous force का एक रेशियो होता है। रेनॉल्ड नंबर जो होता है ये डिफाइन करता है कि हमारे पास जो फ्लूइड का फ्लो है वो किस तरह का है, टाइप ऑफ फ्लूइड फ्लो को ये डिस्कस करता है, जैसे कि लैमिनर फ्लो हो गया, टर्बुलेंट फ्लो हो गया या फिर ट्रांजिशनल फ्लो हो गया। सो यहाँ पर क्वेश्चन कुछ अलग से पूछा गया है। सो एक ऐसी वेलोसिटी जहाँ पर हमारा रेनॉल्ड नंबर 2000 के बराबर है तो उसको आप लोअर क्रिटिकल वेलोसिटी बोलते हैं। लोअर क्रिटिकल वेलोसिटी में क्या होता है कि हमारा जो फ्लो होता है वो चेंज होता है from laminar to transitional. Laminar to transitional में चेंज होगा तो उसको लोअर क्रिटिकल वेलोसिटी बोलेंगे। लेकिन अपर यानी कि हायर क्रिटिकल वेलोसिटी या फिर अपर क्रिटिकल वेलोसिटी में क्या होता है कि हमारा जो ट्रांजिशनल फ्लो होता है वो टर्बुलेंट फ्लो में चेंज होता है, ये पाइप में ही होता है भाई, तो वो हायर क्रिटिकल वेलोसिटी में आता है। तो इस क्वेश्चन में हमारा आंसर 2000 है। लैमिनर से चेंज हो रहा है तो हमारा लोअर क्रिटिकल वेलोसिटी आंसर हो जाएगा। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखिए हमारे इस वीडियो का, क्योंकि 50 तक हम डिस्कस करेंगे, 50 के बाद हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, to avoid separation the most suitable ratio of throat diameter and pipe diameter in venturimeter. Venturimeter आपको पता है कि एक डिवाइस होता है जो कि रेट ऑफ फ्लो को मेजर करता है पाइप में। इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। एक होता है इसका कन्वर्जेंट कोन, दूसरा होता है डाइवर्जेंट कोन एंड तीसरा जो होता है वो होता है थ्रोट। तो थ्रोट के बारे में पूछा गया कि भाई throat diameter and pipe diameter का जो रेशियो होता है वो कितना होता है।
सो इन दोनों का जो रेशियो होता है वो एक बटे तीन से लेकर तीन बटे चार होता है, एक बटे तीन से लेकर तीन बटे चार होता है। तो मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर इन, लो, इन लोगों ने ऐसा कोई ऑप्शन प्रोवाइड किया, एक बटे तीन, एक बटे तीन तो एक, तो कोई नहीं प्रोवाइडेड है, तो हम इसको आंसर मान लेते हैं। सो यही आंसर हमारा हो जाएगा। सो ये थे हमारे मोस्ट फिफ्टी क्वेश्चन पार्ट वन के, पार्ट टू होगा फिर पार्ट थ्री होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।